प्रदेश में व्याख्यायता परिक्षा की तिथी बढ़ाने को लेकर राज्यसबा सांसद किरोडी लाल मीना के समर्थक में छात्रों का धर्ना जारी है। इस सब के बीच किरोडी लाल मीना सीएम आवास अशोगहलोत से मुलाकात करने पहुँचें, बता दे स्कूल व्याख्यायता भरती परिक्षा को लेकर किरोडी लाल मीना के नेत्रत्व में छात्रों का धर्ना जारी है। और चात्राएं अपनी मांग को लेकर जगतपुरा स्थित पाने की टंकी पर भी चड़ गई थी, जिने 34 घंटों बाद नीचे उतारा गया। सीम अशो गहलोत ने ट्वीट कर चात्राओं को नीचे उतरने की अपील की थी, जिसके बाद सीम गहलोत ने ट्वीट के बाद किरोडी लाल मीना ने चात्राओं को समझाईश कर नीचे उतारा था। आपको बता दे, 3 जनवरी से 13 जनवरी तक आयोजित होने वाली स्कूल व्याख्यायता भरती परिक्षा तिथी को आगे बढ़ाने की मांग को लेकर प्रदेश में चात्रों का धरना जारी है। चात्रा परिक्षा की तिथी 5 महीने आगे बढ़ाने के साथ ही बहरी राजियों के चात्रों का कोटा कम करने और पदों की संख्या 10 हजार किये जाने जैसी 5 सूची मांगों को लेकर धरने पर बैठे हैं। और इन सब के बीच सांसत किरोडी, लाल, मीना और चात्रों का दल सीम आवास पहुँचकर अशोगहलोत से मुलाकात करने पहुँचा था। जहां सीम गहलोत ने शिक्षा मंतरी और वभाग को बाचीत कर कोई रस्ता निकालने की बात कही। साथ ही शाम तक पूरे मामले की रिपोर्ट सौपने के निर्देश दिये थे। इस सब के बीच अंदोलनकारियों ने चेतावनी देते हुए कहा कि अगर उनकी मांगो को नहीं माना जाता है तो जगतपुरा में रेलवे पट्रियों पर बैठ कर विरोध करेंगे। हालां की फिल हाल पूरा मामला सीम गहलों तक पहुंगे।